राजा परिक्षित सुन्दर राज्य चलाओदे हुनुँँछा सुन्दर राज्य चलाओदा एक दिन मेरो राज्य कस्तो रहे छा भनेरा हेर ना भनेरा निस्कानो भायेको थियो कती चे रहे छन मेरा प्रजाक्य गर्दा रहे छन कस्ता रहे छन ख़िए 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 गाईर बाच्छो मा पनी बाच्छो कोता तीन वटा चर नहीं थिये नन, तीन वटा पाव नहीं थिये नन, एउटा पाव मा विचारा बाच्छो अडियेको थियो अब ये सरी तीन बाच्छो अडियेको देखदा अनि तेई मा थी येउटा व्यक्ति डरलाग दो हेरदा जरलाग दो व्यक्ति उन्हें हरूलाई ताड़ना गर देए थियो पीडा दिदाई थियो तियो देखने बित्ति कई राजा परक्छितला आश्चर लागे हो एई पक भनेरा रोकनो भायो तियो जल्ले तारना दिदाई थियो उन्हें रोक्यो अनि गहेरा सोदनो भायो हजुर हरू को यो अवस्ता कशरी भायो क्ये कारणले अज्चर को अवस्ता आश्टो चा भनेरा राजा परक्छितले प्रश्णगर्दा जो बाच्छो थियो बाच्छो ले भने प्रभू कसलाई दोस दिनेरा कसलाई दोस दिनेरा केई थाईदाई छाई ना राधे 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 आजा गणेश जी को ब्रात अच्छा क्या हो वो ते वरत राधे राधे बंदा है हले शुनी दो राचा था ने एक चोटी सब बैजाना ले है यहां देखिए आज चाहिं सिना मंगल सम्मचे प्रहाईदिम नावाच राधे राधे पुराउन खोजेको एरपोट नेरी जप्पई रोक्यो आवाज लू ते शिना मंगल सम्मचे पुराउन पारे नी फेरी एक चोटी दो टे हाथ उठाए राधे राधे झाक्के शिना मंगल की पिपल करोख में पुगो अब तियो बाद छोलाई सोद्ण भयो किना एस्तो भयो अवस्ता किना एस्तो छा कसले गर्यों हजी हरुको अवस्ता एस्तो भने रा बाद छोलाई सोद्धा खेरी बाद छोले भने प्रभु हमिले कसलाई दोस दिने रा भगवान ले भन्णु हुँँछा जे हुँचा जशोष हुँचा आफुनो कर्मको फल हो आफुनो कर्मको फल भोगनु पर छा तेई हो हामीली सुने गोता हुदा तेवर अम्मा कसाइलाई दोस दिनक हमें कशहिलाई दोश दिदेनो यो मिरो कर्म में यस्तो तेई भायरा मेरो तीन टा चारण चारण वाटल दोस दिने अवस्ता चाहिना प्रवु मिर कर्मा को फल हो भने भनने बिद्ति गयी लवनानी इता साक्षा धर्म होनोदव राएचा किना धर्मा को आचरण तियो हनी ता धर्मा ले क्यों भनचा कसाई लाई दोस न दिने जे हुनचा अफनो कर्मा को फल हो भनने भावना राखने ता धर्मा को आचरण हो धर्मा को मान्यता हो तो कारण ले बाच्छा रुप काता साक्षा धर्मा रहे छन अनि जो गाई रुप इता साक्षात प्रिथिवी रही छिनु भन्यकुरा चिन्नु भयो धर्म का चार वटा चरण हरो छनु शत्य पवित्रता तप दयार दानु अनि धर्म अईले राजा परिक्षितले हेरदा मात्र यहुटा पाव माडिये का थिये त्योह सत्य। सत्यमात्र वाकी थियो पवित्रता तप दयार दान्त थिये ना अनि त्योह जल्लेत प्रताडित गरी रहे को थियो उसलाई सोद्नु भो ताचाहि को होस भनेर सोद्धा प्रभू म कली भने उसले म कली हुँ प्रभू कली भने को सुन्ने बित्तिके आपुले बोक्नो भयको तलवार निकालनो भो तहीले कसरी मेरो राज्यमा प्रवेस गरने आठ गरिश मेरो राज्यमा उचु भनेर तेरो यत्रो हिम्मत कि मेरो राज्यमा ताउने भन्दा पाही प्रभू त्राहिमा भनेर चरण्ड मा सश्टंग डंडवत गर्न थालियो रभन्न थालियो प्रभू जता तता है हजुर कैई राज्यमा पूरई प्रिथिवीव को सम्राठ हजुर हुनुँँच अनि मा कहा गयर बसनुथा ना बरु क्रिपा गरेर मलाई इस्तान दिनुष न हजुर जहा भन्नो हुँच अ मत्ये इस्तान मा निवास गर्षू त्यो भन्दा एक कदम पानं स्थ्रिया सूना इस्तान दिनुवो ज angles जुवाता श्केली इन्छा जहां मदिराको पान हुँच जहां ब्यवीचार हुँच रह जहां हिन्सा हुँच इस्तान इस्तान कलिलाई दिन भोर बान्नुवो बाबुकली अब यो भन्दा अगाडी अलिकति पनी नभरण्न है भन्दा फेरी चरण पकडिन जब प्रभु एउटा बिन्ती सुनि वक्षियोस क्य बिन्ती मेरो जाहन अलिकति ठुला अचन प्रभु यो चारवडा कोठामान नो अटाउने भाय ते भायरा हयोता हजुर को एक्छाले दिनु भाय को स्थान भायो निता एउटा मेरो प्रभु मलाई सुनमा गयर बसने एक्छा छा मलाई सुनमा बास दिनो भने पसी तथास्तु भने दिन भू तो दिन देखिस शुनमा पनी कली बस साहे तरह कस्तो सुनमा फेर अगारी भगवान ले बनन भाय कोचा आपनो बिबुती हर को बढ़न गरने वेलामा धातु नाम असमी कांचन धातु हर्मा मा कंचन सुन हुँ भन्न भाय कोचा एता कली लाई पनी बास दिये कोचा जुन सुन अधर्मा पुर्वक आर्जन गरिये कोचा जुन सुन भगवान को बास चत्या भगवान निवास गरनना हुँ चाव एती स्तान पाएर कल्यूग मक्ख परेर आफनो स्तान तर्फ जाना थालियो अब समय बिद्धे गयो एक दिन राजा परिक्षित आफनो दरवार मा बसेर सोचना थालना भो मेरा पिताप पुर्खा हरूलेता कती युद्ध गरेर अनेक धन आर्जन गरेर यहां जोडेर जानो भायेको छा अब किके रहेचा आज गयरा हेरनो परेवने राजा परिक्षित गोदाम भंडार कोठामा जानो भायो चिरने बित्तिके युटा रामरो चम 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 गरेरा चम की रहेको स्वल्ण मुकुट देखनो भायो त्यों मुकुट देखने बित्तिके वहां को मन त्यों मुकुट मा मोहीत भायो अनि त्यों सुना को मुकुट आफनो सिरामा धारन गरनो भायो तियो मुकुट चेई पांडवरुले जरासंद संग युद्ध गर्दा छल गरेरा प्राप्त गरेको मुकुट थियो अनि तियो छल गरेरा प्राप्त भयेको मुकुट मात कली को बास भयो तियो धारण गर्ने बित्ति गई तिस्ता धार्मिक राजा कईले हत्या हिंसा गर्न हुन्ना कईले पनी अरुप प्राणिको हत्या गर्न हुन्ना अरू प्राणिलाई कश्ट दिन हुन्ना, सबयमा भगवान को बास चो, तिजती पनी प्राणिचन भगवान का संतान हुन्, हमरा दाजुभाई हरु हुन् एवटा प्राणिले अरको प्राणिलाई मार्दा कुने इपनी देवी देवता खुशी हुदैनन भन्ने भावना सदैवा मनमा राखने ती राजा परिक्षित त्यों मुकुट लाउने बित्ति कही हाथ मा धनुस बाड लियरा बनमा सिकार को निमती जाने एक्ष्याउत पन् कतिसम्मा प्रवाब पार ख demographics आमिलाई कतिसम्मा सताओनों च वन्ने कुणा याँ वाट देखी रईकोच्ष्या तीस्ता राजा सदै भरी साधु संत्यको शानियद्यमा रहने साधु संत्य वाट दिभ्य ज्याण पाई रहने हिंग्सा बाट सदै टाडा रहने राजा मनमा पनी आज़ो शिकार को निम्दी निष्कनी रहर मन कलीलेली आई दे कोछा निष्कनो वो अजाध मा धनुश बाद लेरा जादते होनुँछा जड़ा जाद् Vince मा जानुभो बनमा गुँँदे होनुद्यो गुँँदे होनुद्यो प्यास लागे वह लई, प्यास लागे पचे नजी के उठा, समिक नामगडे का रीसी को आश्रम थियो त्या जानुभो पानी प्यूना को निम्ति भने रा शमिक नामगडे का रीसी ध्यानस्त मुद्रामा हुनुंतियो ध्यान ग PROFOK जो दई राजा परिक्शित पुगनभों बाईर गैरैं बुलाओन रीसी । मलायी प्यास लागे को छाजल्दिनुष मलायी प्यासलां बिलोण था पानी धिनुष भनेर बार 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 बुलाओन धाल्दा ध्यान म Mutta द्रामा हुन भये का समिक रिशी लिए केई चाल पाउन भये ना वहां एकत्र भये र ध्यान मा हुनोंच इस्तों अवस्तामा राजा परिक्षित माथी कली को बास छा कली सवार्ष सिरमा ए मलाई पानी दिनु पर्च भने र ध्यान गरे को नाटक गरी रहे का छा निरिशी भन्ने मनो भाब उत्पन्न भयो कलीले हरीक कुरामा असर गरी रहे को छा पहले तो बद्धिमा गयरवसी दिन छा तेसपची मनमा मनमा गई सके पची हमरा क्रियाहर्मा पनी कलीले नियंत्रन ली रहे को हम्हां प्राजा परिक्षित प्रप एस्तोगरे नियंत्रन मां लीयेको त्यों राजा परिक्षित प्रसुन होनों भयों कली मां विवस भया अब के गरों दोटेक छट पटाहाँ होना थालेव अब कसरीए मेरो अपमान भये को चाल यो अपमान सहन भये ना वो मैले कसरी अपमान लाई सांत अगर नो कसरी यो अपमान को बदला ने नू यो बदला पनी कली को प्रवाव ले कसरी बदला ली नू भने रहो वहां को मनमा इस तो भाव उत्पन भयो ए ताव तीहर नो भयो उता मरे को सर उसको बाड ले तियो मरे को सरपलाय उठाओन भयो रा समिक रिसी को गलामा बेरी दिनो भयो तियो बेरी रहे को द्रिश्या युटा सानो बालक ले देखी रहे को थियो तियो बालक ले तो द्रिश्या देखने भित्ति के दौड़ी देई गयो नजी कई कोशी की नामगरे की घंगामा, इस्नान गरी रहेका समिक रीषिगा पुत्र थी श्रिंगी, ति श्रिंगी लाई सुनाई दियति शाना बालकले श्रिंगी, हजुरका पिताजी को गला माता सरप लगाई दियर अपमान गरे का चन राजा परिक्षित ले भनने बित्ती कई, जसले मेरो पिताजी को अपमान भै को महसूस भैयो तो अपमान भै को महसूस हुने बित्ति कई तैकोशी के नदी को जल हातमा उठाओ न भैयो रहातम उठाए रहए से जिंगिर सिले dal कमान वरी चिम अन लंगितम मरियादम तक्षक सब्तमे हनी जसले मेरो पिताजी को अपमान गरेको छ जुन राजा ले त्यों राजा लाए आजा को साथ दिन मा तक्षक नाम गरेको सर पले डसे रा त्यों राजा को मृत्यों हुँँच भने रा श्राब दिन भो सब्तमे हनी साथ दिन मा हानी भय हालोओश प्राण गय आलोश तक्षकले आयरा डसी हालोश भनेर श्राब दिन भो राजा परिक्षितले सरप लगाये रहो अहां दर्वार फरकेर जान भो दर्वार गयर त्यों मुकुट खुलने वित honु कही जसरी मुकुट खुलियो मुकु यहारू आखामा जल जल जाओन थाले जल जल आऊन थाले शेगे पछे आत्म गलानी भयो लवना यो मैले कस तोचहीं गलती गरेशू मवाट ठुलो गल्ती भयो मैंले आज जिवन मा गर्ण नहुने गल्ती गरें हे प्रभू इसको प्रयास्चित मैंले अब कसरी गर्ण भनेर मन मने सारे चिंती थुनों भयो दुखी भयर बसन थालन भो एता स्रिंगी आफना पिता भय को स्तान मा जादा समिक रिशी छोर रोय को सुनेर भार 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 गयर पिताजी पिताजी भनेर बोलाई सके पच्छी समिक रिशी को ध्यान रोकियो अनी क्यों भयो बाबु भंदा सबय व्रितांत श्रिंगी ले सुनाए इसरी स्रिंगेले सुनाओ दाबाबो तीमिले आवेगमा आये रह, श्राप चाहिं नदीनों परने वहां ता सारे धार्मिक पूर राजा हुनुंड था बाबू, ता सारे धार्मिक राजा, सारे प्रजा पालक राजा श्वयम विष्णु रूप राजा लाई तो विष्णु को रूप मानिन छानी तिमी ले तो युटा राजा लाई श्राप दियो राजा ता हमरा विष्णु स्वरूप हामीले पुझने राजा होन। राजा लाई तिमी ले श्राप दियो बाबु तो प्रजा पालक राजा लाई युटा गलती भयो अब तिमी ले दिये को श्राप मैले हटाऊना तो सक्दीना तर अपनी जब सम्मा ती राजा ले श्राप लागे को छवन्ने को राज थापाऊ देनन तब सम्मा तो श्राप ल गईर सुनाई दिये राजा सुनने बित्ति कही अत्यंतर रुण थालनों भया यो कारण ले रुण भया ना कि मा मर्दई चुभनेर यो कारण ले चिंतीत भयर वहां का आंका सजल भयर बग न थाले किना भने यो साथ दिन सम्म जना रिसी को अपमान गरेको तो बोज लेर मकस जीवनु इज़ साथ दिन सम्म मकसरी बाचन एक जना रिसी को अपमान गरेको तो बढमान आले रा मा कसरी जिऊनू यो साद दिन मेरो दिन कसरी कडछा भाने रा साराई चिन्तित भायरा वसना थालनो फो अभव सबय कुरा छोड़ छाड गरे रा मला यो साद दिन मा मर्दै चुभन्ने कुरा जब ठाहा छबने अब गंगाजी को टट मा आयरा बसना थालनो फो अब गंगाजी को टट मा आयरा बसन थालनो भायेको छा त्याहां आउने बित्ति कई चारेई तीरा हल्ला भयो कि राजा परिक्षित लाई स्राप लागेको छा अनि राजा परिक्षित साथ दिनमा मुक्ती कसरी हुँचा भन्ने कुरा खोजना को लागी पत्ता लगाउना को लागी साथ दिनमा मुक्ती पाउना को लागी गंगा जी को टटमा आयर बसन भय कोचा भन्ने कुरा एककान दुएकान मैदान हो दै सबाई तिरा फाईली न थालियो जब एसरी सबाई तिरा फाईली न थालियो जो जो रिसी मुनी हरूले थापाउनु भायो वहारुसंगा जेजे थियो आयरा तेई ज्यान दिना थालन भो कोई आउनु भो बाबु मुक्तिको बाटोगर न यो नामको जाब गर राजा परिक्षितले भन्नु भो ठीकाई छा तरह भित्रही देखी संतुष्टित लागे न अहाँ इसले हो दैना होला है भन्ने मनमा लागे जसले जे जाने को थे ते शिकाऊना थाल न भो कोई अत्यन संत संगित का मुर्धन्य रिशिमुनियाओन भो आयर भन्न थाल न भो बाबु यो राग गाउ मनमा आनन्द हुन्छा राग गाउ हने तरह पनी मन सांत भये न कोई आयर अक्ये भन्ने कोई आयर अक्ये भन्ने अनेक वेक्तिका अनेक कुराहरु सुन्न थाल न भो मन सांत भ इभभास्कर हेरदा साक्षात दुस्रा चंद्रमा दुस्रों चंद्रमा लागने श्री सुकदेव स्वामी को आगमन त्यहां भयो जब सुकदेव स्वामी को आगमन भयो टाड़ा वट इस तो लागी रहे को थ्यों कि अनी तु दिव्य भेश लेरा साना बारा वर्षा का स्री सुकदेव स्वामी सोरसा वर्षा का श्री सुकदेव स्वामी जब आगमन त्यों प्रेमना पठन भागवतं सनेई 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 प्रेमना पठन भागवतं सने भागवत का स्लोग विस्तारी गुनगुनावदे गुनगुनावदे आउन भागवान श्री सुकदेव को शोरूप देखे रहा चती पनी त्याहा रिशिमनी हर उपस्तित हुनोंतियो सब्बय आफनो इस्तान वाट उठेर स्वागत गरना धाल नभो जहां वहां का पिता जी पनी हुनोंतियो ब्यास जी जहां वहां का हजर बुआ परासर जी पनी हुनोंतियो त्यहां वहां का जी जुबुआ शक्ति नाम गरे का रिशीपनी होनुंतियों सबय इले उठेरा सम्मान गर्नभो यो मेरो छोरो हो यो मेरो नाती हो भनेरा भागवत भगवान का परम भागवत भनेरा सबय इले उठेरा दिभ्या स्वागत गरे पची सुन्दर रम्रो आसन मला गएरा शुकदेव जिलाई विराजमान गर त्या राखी सके पची दिभ्या पूजन भयो अनि राजा परिक्षित को मन मा जुन प्रश्ण थियो त्यों प्रश्ण राजा परिक्षित ले विस्ता आ रहे सुकदेव स्वामी को अगाडी राखनो भयो रभन्नो भो प्रभू आताह प्रिक्षामी संसिध्धिम योगी नाम परमं गुरुम पुरु सस्य है अतकार्यम म्रियम आडश्य सर्वता है नात है हजुर्लाई मेरे मन मा आये को प्रश्ण राखों है हे गुरु हे योगी हरुप मा पनी परम गुरु परम योगी जसले यू संसारिक महले मलाई छुन्च होला वनेरा सवे त्याग गरेरा बन्मा गईरा निवास गर्णु भाये को छब इसता भगवान का परम भागवत है ब्यास नंदन मिर मन मा धिरई पिड़ा छा मसंग समय कम छा थे वेर महाजुलाई सुन्च चाहां छू पुरुशस स्यह यतकार्यम म्रिय माडश्य सर्व था जो व्यक्ति सत दिनमां मरदय छा भनी तो व्यक्तिले मुक्ति पाउन को लागी क्य सा चाहा भायरा सत दिनमां मुक्ति हुने बाटो मलाई भाने दोष प्रभवु भनेरा प्रश्ण राख्नों है हामी संग अपनी आठों दिन छाई नहाई हामी पनी साताई दिन का पाऊ नहाऊँ साथ दिन बाएक आठों दिन छाता छाई नहाई यो प्रश्ना राजा परिक्षित ले अफनो लागी मात्र सोद्न भाई को होई नहाँ यो हामरो लागी सोद्न भाई को प्रश्न हो हामी संग अपनी साताई हो रभी सोम मंगल बुद गुरु सुक्र सनी यही साथ दिन में हमी जाने हो नि कोई रवी, कोई सोम, कोई मंगल, कोई बुद, कोई गुरु, कोई सुक्र, कोई सानी तेती मात्र फरक हो, जाने तो यही साथ दिन में हो तेवर जब साथ दिन में जानूचा भन्ने कुरा हामेला धुक्क संग थाँचा कोई अजर अमर यो संसार मां छहीना भन्ने कुरा हामिलाई प्रष्ट थाहा छा जन में पछी जान नहीं छा भन्ने कुरा थाहा छा अनी किये गर्दा कहां जान पाइन छा भन्ने कुरा पनी हामिलाई थाहा छा तरह हमें कुवा को भ्यागुतो बने रवसी रहे का छाओं तो कुवा को भ्यागुतो ले के गर छारे भने तो कुवा मात्र संसार हो यो कुवा वाट बाई रत केई पनी छाईना भनने सोच छारे कुवा मा फसे को भ्यागुतो ले क condemn to Story 2 दून आइना कर दो इस लाई же संसार लाइक शहूँ ते इस बस चा टर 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 गरश simplement सीरा상 ऐब अदयो बंदा बाईरल 祈 üzerine 242 बसंऄम ग्रियमन्द कूपम dripping यो अन्द कूपमाचोँ ए अरको भगवान को वैकुंठ चा भगवान को गोलोग धाम थाम था भगवान का अनेगल दिब्य धाम हरू असार केतधाँ कुणमां जनरॉ एक्षा आचा मगवान सब्सक्राइवं भगवान को श्रिचरण मा बास हो होस भनने कामना राखे रो मक्ष हो स्वने कामना राखे रहर यही साद दिनमा गरना भ्याय ना वनने तो फेरी का गई चएक आगरीे यम्राज जिसंहं जमका भेट होना सक्छा है तो यु भैर यु शात दिन मैं हमिले मुक्तिको बाटो पकड़नो प परशा है ना भनेता सारे कष्ट अवनेर अनेक अनेक पूरान हर्मा बढ़्णन गरिये गो छा है राधे राधे नेक पूरान हर्मा यो साथ दिन मा मुक्तिको बातो कसरी मुक्ष्य प्राप्ती हुँंचा कसरी मुक्ती हुँंचा भन्ने खुरा है जा के भाहले प्रक्ष्वार बत भातो कसरी प्त्त लगाई दोर रहे छां एक मोक्ष कसरी हुदों रहे छां भन्यकुरां तरसरी अईले यहां राजा परिक्षितले श्री शुकुदेव स्वामी लाई सुन्द भयों अबशुकुदेव स्वामी ऊत्तर दिना धालनों भयको छो तर योटा सुन्दर भजनमा आणनद लिये पची मात्र ऊत् कुछ हो हुए मुट हुए जोुए झाल हुए हुए नगा हुए यूझदर